गुरुजी, जलोदर यानी सीधे सीधे इस शब्द से पता चलता है जल उदर, यानी उदर में पानी भर जाना, जिस वजह से पेट फूल जाता है, जिस वजह से कई प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं और बहुत असहनीय दर्द और परेशानी रहती है। हालांकि डॉक्टरी उपचार में इसके लिए तो सीधा सा उपचार होता है कि पानी निकालते हैं और समय समय पर हर हफ्ते या हफ्ते में दो बार या दस दिन में दो बार इस तरीके से ट्रीटमेंट करना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आखिर इस रोग की शुरुआत होती कहाँ से है?
देखिए, यदि आपके लीवर की पाचन शक्ति कमज़ोर होगी,
बिल्कुल,
आपका खाया पिया पचेगा नहीं, तो पैंक्रियास इंसुलिन नहीं बनाएगी, पित्ते में तेजाब बढ़ जाएगा
हम्म। जी, हम्म हम्म।
और गुर्दे में जाके वो खाया पिया जो आंतों में थोड़ा बहुत गड़ा है वो ऐसे बैठे हुए जैसे पानी पे काई बैठती है, फिर वहाँ से टट्टी पेशाब खून बढ़ना बंद हो जाता है।
जी, अच्छा,
फिर जो भी आप खाएंगे पिएंगे पेट में जैसे गुब्बारे में टाइट हवा भरती है ऐसे भरता जाएगा, पेट फूलता जाएगा।
जी,
अब इसमें आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल में तो शायद किसी रोग की दवाई बनी नहीं है, वो तो बिजनेस है।
बिल्कुल, हम्म।
जिस अंग में तकलीफ है उस अंग को सुन किया जाता है, यह है।
जी,
और काट पीट जितनी मर्जी करने तो भी ठीक नहीं कर सकते।
जी,
और जो आज हमारा आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी और नेचुरल का, इन्होंने थ्योरी पढ़ी है, इनको प्रैक्टिकल नहीं है।
जी,
परंतु मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मेरे पास प्रैक्टिकल है।
हम्म।
पेट में पानी चाहे कितना भी भरा हुआ हो, यहाँ पे पहले दिन कम से कम ढाई तीन लीटर पानी दो घंटे के अंदर निकाल दिया जाता है।
जी,
ये दवाइयों का असर है।
जी जी जी,
क्योंकि मेरे पास दस हज़ार जड़ी बूटियों की जानकारी है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। मेरी फार्मेसी अपनी दवाइयाँ बनाने के, मैं किसी की बनी बनाई दवाइयाँ नहीं बेचता। और न मैं रोगी से पूछता हूँ कि आपको तकलीफ़ क्या है, ना कागज़ पत्र देखता हूँ। मेरा नियम है बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण का टाइम है सुबह दस से बारह, दो ही घंटे काम करता हूँ, ज़्यादा नहीं करता। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड के अंदर नब्ज से मिल जाते हैं।
जी।
फिर उसके अनुसार दवाइयाँ दी जाती हैं। यहाँ किसी एक अकेले रोग की दवाई नहीं देते। फिर जितना भी पैर के तलुए से सिर के बाल तक का रोग है, सब रोगों की दवाई इकट्ठी दी जाती है। फिर इस दवाई का प्रयोग जब कराते हैं तो पांडु रोग वाले का ढाई तीन लीटर पानी चार घंटे के अंदर अंदर निकल जाता है। फिर जो दवाइयाँ दी जाती अन्न इसका टोटली बंद कर दिया जाता है।
जी।
एलोपैथिक में तो कोई भी बीमारी है, जैसे किडनी का है, ये पांडु रोग का है, इनमें पानी बंद कराते हैं। परंतु मैं तो पानी ज़्यादा पिलाता हूँ। जब पानी अंदर होगा ही नहीं, ठीक, शुद्ध पानी नहीं होगा तो आपकी पाचन शक्ति कहाँ काम करेगी?
बिल्कुल।
और आज तक जितने भी योगी हैं, प्रवक्ता हैं, डॉक्टर हैं, हकीम हैं, ये कहते खाना खाते इसमें पानी नहीं पीना। पानी पियो आप खाना खाने के घंटे डेढ़ घंटे बाद। अब सत्यानाश का भी सवा सत्यानाश।
जी।
जैसे आप किसी बिल्डिंग को बनाने के लिए मसाले के अंदर पानी मिला के उसकी चुनाई करते हैं, ये पेट में भी चुनाई है। यदि लीवर को पूरा पानी नहीं मिलेगा तो खाना नहीं पचेगा।
जी।
ये लोहे का टुकड़ा तो है नहीं कि पीस के दे देगा, ये एक मांस का टुकड़ा है, उसके अंदर की गर्माहट तभी काम करेगी, तभी उस खाने को पचाएगी जब उसको पानी भी साथ मिलेगा। आप सूखा खाना खा रहे हैं, पानी नहीं ले रहे, तो आपका तो रोग बढ़ेगा।
जी।
परंतु घबराने की ज़रूरत नहीं है। स्वस्थ विचार एकमात्र आश्रम ऐसा है कि जिसका उपचार कहीं नहीं, उसका उपचार मेरे पास है। और यहाँ ना तो रोगी मुंह से बोलता है, ना कागज पत्तर लाता है, ना उसका साथ वाला बोलता है। यहाँ नाड़ी परीक्षण में जो रोग मिलता है उसका इलाज किया जाता है।
जी।
पांडु रोग के लिए हमारे पास एक नहीं सैकड़ों दवाइयाँ हैं, परंतु मौसम के अनुसार, सुविधा के अनुसार जो हमारे चूल्हे चौके में चीज़ें रखी खान पान की, उन्हीं से सारा उपचार किया जाता है। सौ में से एक या दो घर ऐसे होंगे जिनमें करेला आपको नहीं मिलता,
जी।
परंतु सब जगह करेला मिलता है। और करेले की सब्जी जो बनाते हैं उसमें करेले का सत्यानाश करके बनाते हैं। जो करेले के ऊपर फफोले होते हैं, इनमें पानी होता है और बड़ा कड़वा होता है। जब इस पानी को निकाल के फेंक देते हैं तो करेले से उससे लाभ नहीं ले सकते। वो फफोले जो है उसका पानी निकाल के पांडु रोग के रोगी को जितना पानी वो है उतना दूसरा सादा पानी हल्का गर्म मिला के पीने को दें तो दो घंटे के अंदर उसके पेट से पानी निकलना शुरू हो जाता है।
जी।
ऐसे तो हमारे पास और सैकड़ों दवाइयाँ हैं, परंतु करेला सबसे ज़्यादा लाभकारी है। और जिनको कड़वेपन से घृणा नहीं है, कड़वापन सहन कर लेते हैं, वो कच्चे करेले को अच्छी तरह चुबा के मलीदा बना के खाएंगे तो जो आपने पानी मिला के करेले का जूस पिया है, उससे दस गुना लाभ करेला चबाने से करता है।
जी।
जब करेले को चबा के खाएंगे तो खाने के आधे पौने घंटे बाद ही ऐसे लार्म लगे हो पेट में जैसे घड़ी में लार्म लगता है। अब उसमें पेशाब और टट्टी दोनों खुल जाते हैं। पांडु रोग में खाया पिया आंतों में ऐसे फंसता है जैसे पानी में पत्थर जाके बैठता है, ऐसे बैठ जाता है। परंतु करेला अंदर जाके ऐसे उसको पिघलाता है जैसे चिकनी मिट्टी पे पानी डाल के उसमें दलदल हो जाती है, ऐसे आंत के अंदर पखाना बिल्कुल पतला हो जाता है। और इसमें रोगी को जोर नहीं लगाना पड़ता लैट्रिन करने के लिए, ऑटोमेटिक जैसे पेशाब आता है ऐसे पेट गुदा के रास्ते साफ हो जाता है।